प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। आज हम लाख की चूड़ियाँ का पार्ट टू कहानी संग्रह जो है, उसका हम अध्ययन करेंगे। अभी तक हमने लाख की चूड़ियाँ में बदलू नाम का जो मुख्य पात्र है, कामना कामतानाथ की जो लिखी हुई कहानी है, उसका अपने अध्ययन किया था। कि वो बदलू, उसको बदलू बदलू को बदलू काका कहते थे और वो घर के बाहर मचिया ढालकर अपनी चूड़ियाँ को, वो लाख की चूड़ियाँ को बनाता था और जो शहर की महिला है वो कांच की चूड़ियाँ पहनती है, उसके बारे में इसका वर्णन किया था। आज हम उसके आगे पढ़ेंगे। कहानी हम प्रारंभ करते हैं। कभी कभी बदलू मेरी अच्छी खासी खातिर भी करता था और लल्ला बोल रहा है, जिन दिनों उसकी गाय के दूध होता वो सदा मेरे लिए मलाई बनाकर रखता था। आम की फ़सल में तो वो रोज ही उसको या दो चार आम खा जाता था, परंतु इन सब बातों के अतिरिक्त जिस कारण वह मुझे अच्छा लगता था वह था कि लगभग रोज ही वह मेरे लिए एक दो गोले बना लेता था, लाख की गोले बनाता था जो बच्चे खेलते हैं। मैं बहुधा हर गर्मी की छुट्टियों में अपने मामा के यहाँ चला जाता और एक एक आध महीने वहाँ रहकर स्कूल खुलने के समय तक हम वापस आ जाते। जैसा सभी विद्यार्थी करते हैं, गर्मी की छुट्टी अपने ननिहाल जाते हैं और वापस जब जुलाई आती है तो अपने घर आ जाते हैं। परंतु दो तीन बार ही वो अपने मामा के यहाँ गया होगा, तभी मेरे पिता की एक दूर के शहर में बदली हो गई, यानी स्थानांतरण हो गया। एक लंबी अवधि तक मैं अपने मामा के गांव न जा सका। तब लगभग आठ दस वर्षों के बाद जब मैं वहाँ गया तो इतना बड़ा हो चुका था कि लाख की गोलियाँ में, में रुचि नहीं रह गई। जब छोटा था तो रुचि थी, अब बड़ा हो गया तो इसमें रुचि नहीं रह गई। अब गांव में होते हुए भी कई दिनों तक मुझे बदलू का ध्यान ही नहीं आया। इस बीच मैंने देखा कि गांव में लगभग सब स्त्रियां कांच की चूड़ियां पहने हुए, लाख की चूड़ियां जो सुहा का प्रतीक होती थी वो पहनी हुई नहीं है। बिरले ही हाथों में मैंने लाख की चूड़ियां देखी है। तब एक दिन सहसा मुझे बदलू का ध्यान आ गया। बात यह हुई कि बरसात में मेरे मामा के छोटी लड़की आंगन में फिसल कर गिर पड़ी। उसके हाथ की कांच की चूड़ी टूट गई और उसकी कलाई में घुस गई, उसमें खून बहने लगा। मेरे मामा उस उस समय घर पर नहीं थे, मुझे ही उसकी मरहम पट्टी करनी पड़ी। तभी सहसा मुझे बदलू का ध्यान आ गया। मैंने सोचा उसके मिल रहा हूँ और अतः शाम को मैं घूमते घूमते उसके घर चला गया। बदलू वही चबूतरे नीम के नीचे एक खाट पर लेटा था। नमस्ते कहा मैंने और बदलू काका मैंने कहा नमस्ते भैया। उसने मेरे नमस्ते का उत्तर दिया और उठकर खाट पर बैठ गया, परंतु उसने मुझे पहचाना नहीं, क्योंकि आठ दस साल हो गए थे उसके बाद मैं उसे मिलने आया था।
वह मुझे काफ़ी देर तक निहारता रहा। मैं हूँ जनार्दन काका, आपके पास से गोलियाँ बनाकर ले जाता था, मैंने उसको याद दिलाया। मैंने अपना परिचय दिया। बदलू फिर भी चुप रहा, मानो वो अपनी स्मृति पटल पर अतीत के चित्र उतार रहा था। तब वो एकदम बोल पड़ा, आओ आओ लल्ला बैठो, बहुत दिन बाद गांव आए हो। हाँ, इधर आना नहीं हो सका काका, मैंने चार पर बैठते हुए उत्तर दिया। कुछ देर शांति रही, फिर मैंने इधर उधर दृष्टि दौड़ाई, न तो मुझे उसकी मचिया ही नजर आई, न ही मिट, न ही वो भट्टी नजर आई। आजकल काम नहीं करते क्या, मैंने पूछा। नहीं लल्ला, काम तो कई साल हो गए बंद कर दिया है। मैंने बनाई हुई चूड़ियाँ कोई खरीदता नहीं है, कोई पूछे तब तो गांव-गांव में कांच का प्रचार हो गया है। वहाँ बहुत देर तक चुप रहा, फिर बोला, मशीनी युग है ना यह लल्ला, आजकल सब काम मशीन से होता है। कौन गांव के इस लाख की चूड़ियों को पहनेगा? खेत भी मशीन से ही जोते जाते हैं, और फिर तो सुंदरता कांच की चूड़ियों में होती है, लाख की चूड़ियों में कहाँ सुंदरता होती है। लेकिन कांच बड़ा खतरनाक होता है, बड़ी जल्दी टूट जाता है। मैंने कहा, नाजुक तो फिर होता ही है लल्ला। कहते कहते उसने खांसी आ गई और देर तक खांसता रहा। मुझे लगा उसे दमा है। अवस्था के साथ साथ उसका शरीर ढल चुका था। उसके हाथ पर और माथे पर नसें उभर आई थी। जाने कैसे उसने मेरी शंका को भांप लिया और बोला, मुझे दमा नहीं है, मुझे फसली खांसी है। यही मैंने दो महीने से आ रही है, दस पंद्रह दिन से ठीक हो जाएगी। मैं चुप रहा। मुझे लगा उसके अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा छिपी हुई है। मैं देर तक सोचता रहा, इस मशीन युग में कितने हाथ काट दिए। कुछ देर फिर शांति रही, फिर मुझे अच्छी नहीं लगी। आम की फसल अब कैसी है काका? कुछ देर पश्चात मैंने बात को, विषय को घुमाते हुए, बदलते हुए पूछा। अच्छी है लल्ला, बहुत अच्छी, उसने लहलाकर उत्तर दिया। उसके अंदर बेटी को आवाज़ दी और अरे रज्जो, लल्ला के लिए आम तो ले आ। फिर मेरी ओर मुखातिब होकर बोला, माफ़ करना लल्ला, तुमने आम खिलाना मैं भूल गया था। नहीं नहीं काका, आम तो इस साल बहुत खाए हैं। वाह वाह, बिना आम खिलाए मैं आपको कैसे जाने दूंगा। मैं चुप हो गया। मुझे वो दिन याद है जब वो मेरे लिए मलाई बचा कर रखता था। गाय तो अच्छी है ना काका, मैंने पूछा। गाय कहाँ है लल्ला? दो साल हुए बेच दी, कहीं से कहाँ से खिलाता। इतने में रज्जो उसकी बेटी अंदर से एक डलिया से ढेर सारा आम ले आई। यह तो बहुत है काका, इतने कहाँ से खा पाऊंगा मैं, मैंने कहा। वाह वाह, वह हंस पड़ा। घर ही शहरी ठहरे ना, मैं तुम्हारे उम्र का था तो खूब सारे आम खाता था।
एक वक्त में चार पाँच आम खा जाता था। आप लोगों की बात और है, मैंने उत्तर दिया। अच्छा बेटी, लल्ला को चार पाँच आम छाट कर दे दो, सिंदूरी सिंदूरी वाले देना। देखो लल्ला कैसे हैं, इस साल यह पेड़ तैयार हुआ है। रजो ने चार पाँच आम अंजुली में लेकर मेरी और बढ़ा दिए। आम लेने के लिए मैंने हाथ बढ़ाया तो मेरी निगाह एक क्षण के लिए उसके हाथों पर ठिठक गई। गोरी गोरी कलाइयों पर लाख की चूड़ियाँ बहुत अच्छी लग रही थी, अच्छी फब रही थी। बदलू ने मेरी दृष्टि दृष्टि देख ली और बोल पड़ा, यह आखिरी जोड़ा बनाया था जमींदार साहब की बेटी के विवाह पर। दस आने मुझको दे रहे थे, मैंने जोड़ा नहीं दिया, कहा शहर से ले आओ। मैंने आम के मैंने आम ले लिए और खाकर थोड़ी देर पश्चात चला गया। मुझे प्रसन्नता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी। उसका व्यक्तित्व कांच की चूड़ियाँ जैसा नहीं था कि आसानी से टूट जाए। इस कहानी से ये ये कहानी एक संघर्षशील मनिहार की है जो गाँव में बैठकर कुटीर उद्योग चलाता था। आज मशीनी युग में ये कुटीर उद्योग बंद हो गया और शहर के लोग कांच की चूड़ियाँ पहनने लग गए। इसके कुछ प्रमुख शब्दार्थ है जो कठिन शब्द मैं आपको बताता हूँ। खातिर मेहमान नवाजी, बहुधा यानी हमेशा, मरहम पट्टी गांव पर दवा लगाकर पट्टी बांधने को मरहम पट्टी कहते हैं। चबूतरा ऊंचा और चौरस स्थान को चबूतरा बोलते हैं। अतीत के चित्र यानी पुरानी यादें, जो वर्षों पुरानी जो यादें होती है उसको अतीत के चित्र बोलते हैं। प्रचार यानी चलन, शंका, दुविधा, शक, भाव भाव यानी जानना, फसली खांसी बदलते मौसम के कारण जो खांसी होती है उसको फसली खांसी बोलते हैं। मुखातिब का मतलब होता है सामने मुख करके बोलना। बिरले बहुत कम, अंजुली यानी हथेली, ठिठक यानी रुकना और फब यानी फबना यानी सुंदर। ये शब्दार्थ है। अब मैं आपको कुछ प्रश्नों के उत्तर बता रहा हूँ। रज्जो कौन थी? रज्जो उस बदलू की बेटी थी। आपको ध्यान में होना चाहिए, लेखक ने अपने पाठ में अपना नाम क्या बताया? जनार्दन बताया। बदलू का स्वभाव कैसा था? बदलू का स्वभाव बहुत ही सीधा था, क्योंकि वो लेखक ने उसे कभी झगड़ते हुए नहीं देखा था। चौथा सवाल है, बदलू लेखक से क्या बातें किया करता था? बदलू लेखक की पढ़ाई के बारे में, कभी लेखक के घर के बारे में और कभी यही शहर के जीवन के बारे में पूछता था। रज्जो ने कौन सी लाख की चूड़ियां पहन रखी थी जो बदलू ने जमींदार की बेटी के विवाह पर बनाई थी?
इस प्रकार से जो प्रश्न है, एक दो लाइन के प्रश्न आते हैं, कभी संक्षिप्त उत्तर दीजिए, लघु उत्तरात्मक प्रश्न है, इस प्रश्नों में जो है आपको घर पर करना है, घर कार्य में करना है और अच्छी कॉपी अभ्यास पुस्तिका में व्यवस्थित रूप से पाठ का नाम, दिनांक लगाकर कार्य कर ये सब प्रश्नोत्तर और कठिन शब्द आपको करने हैं। धन्यवाद।